बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं Dining Hour. आज हम क्रिस्पी क्रंची बहुत ही मज़े के पोटैटो ट्विस्टर्स बना रहे हैं। Recipe पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को ऑल पे कर देने से आपको वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले फ्री में मिल जाएगा।
Samosa ट्विस्टर्स को परफेक्ट बनाने के लिए डो बहुत इंपॉर्टेंट है, सो हमने दो कप भर के मैदा लिया है। जायके के लिए नमक आधी चाय की चम्मच। अगर आप बाज़ार जैसे क्रिस्पी samosay बनाना चाहते हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि घी का इस्तेमाल किया जाए। घी जमा हुआ था सो हमने इसे पिघला लिया। पिघला हुआ घी पाँच खाने वाले चम्मच भर के लिया है। अजवाइन क्वार्टर टी स्पून ये इसे हाजम भी बनाएगी। अगर हाथों में इस तरह से मसल लेंगे ना तो इसकी खुशबू सौ दो सौ गुना बढ़ जाएगी। सभी को अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेते हैं। अगर आपके पास घी नहीं है तो इस सूरत में आप सात खाने वाले चम्मच भर के कुकिंग ऑयल भी शामिल कर सकते हैं। घी यकसा तौर पे मैदे में मिक्स हो चुका है। अगर हाथ में लेते हुए इस तरह से दबाएंगे ना तो देखें बाइंड पोजीशन में आ रहा है। पानी रूम टेम्परेचर पे है, ये थोड़ा थोड़ा करके शामिल कर रहे हैं। samosay के लिए डो काफ़ी हद तक बाइंड पोजीशन में आ गया, सो खुश्क आटे में अच्छी तरह से इसे फोल्ड करते हुए मज़ीद सख्त कर लेंगे, यानी डो हमें ऐसी चाहिए जो खूब सख्त हो। अब हम इसमें दो खाने वाले चम्मच भर के ऑयल शामिल कर रहे हैं और इसी में मसलते हुए इसे अच्छी तरह से दो से तीन मिनट तक गूंद रहे हैं। यानी जिस तरह सिंपल रोटी के लिए हम आटा गूंदते हैं ना और पानी को थोड़ा सा टच करते हुए गूंदा जाता है, उस तरह से बिल्कुल नहीं गूंदना। samosay की डो को कवर करते हुए आधा घंटा लाजमी रेस्ट देंगे। इसके साथ ही फिलिंग तैयार कर लेते हैं। आधा पाउंड यानी कि टू फिफ्टी ग्राम्स आलू को हमने उबाल लिया है। छिलका उतार लेने के बाद उबले हुए आलूओं को ठंडा हो जाने पे छोटे पीसेस में काटते हुए अब हम मैश कर रहे हैं। ये देखिए आलूओं को छिलके इसमें उबाला था ना तो मसाला कितना खुश्क खुश्क है, यानी पानी बिल्कुल भी आलूओं में एब्जॉर्ब नहीं हुआ। इसके साथ ही हम हीट को ऑन कर लेते हैं। तीन चम्मच ऑयल में हम दो चम्मच भर के बेसन शामिल करें। इसे सिर्फ एक मिनट तक हम भून लेंगे, यानी इसका कच्चापन ख़त्म करना है, ज़्यादा ब्राउन कलर नहीं आने देना। अब हीट को लो करते हुए इसमें मैश किए हुए सभी आलू को शामिल कर रहे हैं। एक मिनट तक अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। आपके जहन में ये क्वेश्चन आएगा कि हमने बेसन क्यों डाल के भूना है, बेसन बाइंडिंग का काम करेगा। बातें करते करते हमने कुछ मसाले शामिल कर दिए। नमक आधी चाय की चम्मच और लाल मिर्च पाउडर ये एक चाय की चम्मच भर के लिया है। गरम मसाला पाउडर और चाट मसाला पाउडर ये क्वार्टर टी स्पून है। अधकुटा खुश्क धनिया ये एक चाय की चम्मच भर के लिया है। जनाब फिलिंग तो तैयार होगी। इसके साथ ही थोड़ा सा मैदा डस्ट कर लेते हैं। गूंदे हुए आटे को हमने दो हिस्सों में डिवाइड करते हुए एक बड़ा पेड़ा ले लिया है। इसे राउंड शेप दे रहे हैं। samosay की डो को हमने रूम टेम्परेचर पे ही रखा होगा। आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि टच करने से भी इसमें ज़्यादा निशान नहीं पड़े, यानी काफ़ी सख्त है। डो जितनी सख्त होगी samosa उतना ही क्रिस्पी बनेगा। जिस कदर हो सके बारीक से बारीक रोटी बेल लें और जितना चाहे मर्जी मैदा डस्ट कर लें, बस इसे नीचे की सतह पे चिपकना नहीं चाहिए। आलू की फिलिंग जो हमने तैयार की है ये बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे आ गई है। बेली हुई रोटी के आधे हिस्से पे हम फिलिंग को फैला रहे हैं। बेली हुई रोटी का आधा हिस्सा और इसके साथ साथ किनारों पे भी हम पानी का ब्रश करें।
ताकि ये अच्छी तरह से इसके साथ चिपक जाए। इसमें मैं आपको यही टिप दूंगी कि आलूओं को आपने इतनी अच्छी तरह मैश करना है कि इसमें किसी किस्म के लम्स ना रहें, यानी बिल्कुल स्मूथ फीलिंग होनी चाहिए।
जहाँ
जहाँ भी देखें कि थोड़ा सा फ़र्क है, आप ऊपर वाली रोटी को हल्का सा खींचते हुए इसके साथ बराबर ला सकते हैं। हल्का सा हाथ से प्रेस इसे उठा के थोड़ा सेंटर में रख लेते हैं ताकि आपको दिखाने में आसानी हो।
कर रहे हैं। अब
हाफ इंच चौड़ाई की हम लंबी स्ट्रिप्स काट रहे हैं, आप इसके लिए तेज़ छुरी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। एक बड़े साइज़ की बेली हुई रोटी से आप तकरीबन 12 से 13 तक ट्विस्टेड samosay बना सकते हैं। आपको आसानी से नज़र आए सो दरमियान से मैं एक स्ट्रिप को उठाते हुए दूसरे के ऊपर फोल्ड कर रही हूँ। अब कोई भी वुडन स्टिक ले लें, शाशलिक स्टिक ले लें। स्टिक को सेंटर में रखते हुए हल्के हाथ से हमने प्रेस किया तो इसके चारों किनारे उठ गए हैं। प्रेस करने से जो आलू की फिलिंग बाहर निकली है ना, इसे इस तरह से उंगलियों से अंदर प्रेस करते हुए हमने दबा लिया है। ये देखिए मैं आपको जूम करके दिखा रही हूँ। दो दफ़ा हम एहतियात से इसे ट्विस्ट कर रहे हैं। आलू हमने खूब ढेर सारे भरे हैं, सो साथ साथ हम इन्हें आलूओं को अंदर की तरफ प्रेस भी करें। एक बार मज़ीद भी इन्हें ट्विस्ट किया जा सकता है।
एक
ये देखिए तीन दफ़ा ट्विस्ट करने से कितनी अच्छी शेप बन गई है। एक बार फिर से मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए इस तरह से स्टिक पकड़ के हम इस तरह से फोल्ड करें। स्टिक से हल्का सा हमने दरमियान से प्रेस किया। आलू की जो फिलिंग बाहर को निकली हुई महसूस हो रही है उसे हल्का सा अंदर से प्रेस कर लेने के बाद तीन दफ़ा हम ट्विस्ट कर रहे हैं। ये पोटैटो ट्विस्टर तो बन गया है। आलू को मज़ीद अंदर की तरफ प्रेस करने के लिए मुट्ठी को इस तरह से खोले बंद करें, ये बिल्कुल प्रॉपर शेप में आ जाएगा। बेली हुई रोटी के वो सिरे जिनकी लंबाई बहुत ही कम है, उन्हें आप इस तरह से सिर्फ ट्विस्ट कर लें, यानी उन्हें डबल रैप करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और ये जो बड़ा व लंबा सिरा आपको नज़र आ रहा है, इस अंदर की तरफ हल्का सा प्रेस करते हुए मुट्ठी खोलें बंद करें, इसकी प्रॉपर शेप बन जाएगी।
और
बेली हुई रोटी का सबसे लास्ट वाला जो सिरा है ना, इसे हम पहले अंदर की तरफ मोड़ लेते हैं, उसके बाद हल्का सा ट्विस्ट कर लें। ये देखें कोई पीस भी हम ज़ाया नहीं करने दे रहे, बल्कि छोटे बच्चे से ज़्यादा शौक से खाएंगे। पोटैटो ट्विस्टर्स की हाफ क्वांटिटी को हमने जिपलॉक बैग में डालते हुए फ्रीज़ कर लिया है। ट्विस्टर samosa को फ्राई करने से पहले हम एक पेस्ट बना रहे हैं। इसके लिए चार चम्मच मैदे में थोड़ा सा पानी डालते हुए गाढ़ा पेस्ट बना लिया है। ये Recipe बनाते बनाते मुझे काफ़ी तेज़ बुखार हो रहा था, सो मैंने इसे फ्रिज के नीचे वाले हिस्से में दो दिन तक रहने दिया। इस मिक्सचर में हम पोटैटो ट्विस्टर्स को डाल रहे हैं। देखें इतना गाढ़ा है कि बस हल्की सी कोटिंग हो रही है। ऑयल को 30 सेकंड तक मीडियम लो हीट पे गर्म कर लेने के बाद हीट को बिल्कुल लो कर दिया है। जिस तरह आपने देखा कि kachori की Recipes में मैंने आपको बताया कि बिल्कुल लो हीट पे आपने फ्राई करना है। kachori की तरह ट्विस्टेड samosay के अंदर भी काफ़ी फोल्डिंग वाली लेयर्स बन गई है। सो ये अच्छी तरह से कुक हो, कहीं कच्चापन ना रहे और ये क्रिस्पी बने। सो हमने तीन से चार मिनट्स के बाद पहली दफ़ा इसे हिलाया। तकरीबन बारह से तेरह मिनट्स के अंदर इन पे अच्छी सुनहरी रंगत आ गई है। सो इन्हें निकाल लेते हैं। आपको यकीनन आवाज़ से भी अंदाज़ा हो रहा होगा ये कितने क्रिस्पी बने हैं। ये मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ। देखिए इसमें से आलू की फीलिंग बिल्कुल भी नहीं निकली। Recipe पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा।
हम्म, बहुत ही मज़ेदार। अगर आप Dining Hour पे मज़ीद Recipes देखना चाहते हैं तो इसके लिए आप नीचे ब्लैक सब्सक्राइब के बटन को क्लिक कर दें।
और।
अगर आप ये Recipe यूट्यूब पे देख रहे हैं तो फॉलो कर सकते हैं। दुआ में याद रखें। Thanks for watching.